ऐसे घातक हथियार जिसके इस्तेमाल से चारों तरफ तबाही का मंजर दिखे, जो कि विरोधी खेमे में एकदम से हलचल ला दे, साथ ही उनका मनोबल पूरी तरह से तोड़ दे। ऐसे हथियारों को हम अल्ट्रा फास्ट हाइपरसोनिक मिसाइल के नाम से जानते हैं, जो एक घंटे के अंदर पृथ्वी पर किसी भी लक्ष्य को भेद सकती है। और इन जैसी मिसाइलों में एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। साथ ही कह सकते हैं यह हथियार एक तरह से अनस्टॉपेबल है। और अब रूस ने कहा है कि उसने अपनी किंजल डैगर हाइपरसोनिक मिसाइल अन्य लक्ष्यों के साथ पश्चिमी यूक्रेन में एक हथियार डिपो पर लॉन्च की है और पूरी दुनिया में ऐसा करने वाला russia सबसे पहला देश बन गया है। आइए जानते हैं कि आखिर ये हाइपरसोनिक वेपन्स होते क्या हैं। हाइपरसोनिक शब्द का मतलब कोई भी चीज जो ध्वनि की गति से पांच गुना यानी 6174 किलोमीटर प्रति घंटे या उससे अधिक, दूसरे शब्दों में कहें तो बहुत तेज गति से चलने वाला, उसे हाइपरसोनिक कहते हैं। स्पीड इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यह ओपोनेंट को चेतावनी और प्रतिक्रिया के लिए बहुत कम समय देती है। ज्यादातर बैलिस्टिक मिसाइलें पहले से ही इतनी तेजी से आगे बढ़ती हैं, लेकिन जो बात हाइपरसोनिक मिसाइलों को अलग बनाती है वह है कि वे ऊपरी वायुमंडल में ग्लाइड करती हैं और एक बार लॉन्च की गई बैलिस्टिक मिसाइल अपने निशाने को उसी तरह साधती है जैसे किसी तीर को एक निश्चित लक्ष्य के लिए एक दिशा में चलाया जाता है। ये नई मिसाइलें दो प्रकार की होती हैं। पहला हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल HGV, जो पृथ्वी के एटमॉस्फेयर के बाहर जाके फिर एटमॉस्फेयर के अंदर आती है, फिर ऊपरी परतों की मदद से वो अपनी दिशाओं को बदलकर अपने दुश्मन के रडार में चुपके से घुस जाता है और दुश्मन को अपनी भनक तक नहीं होने देता। दूसरा प्रकार हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल यानी HCM है, जो इतनी तेज नहीं है और कम ऊंची उड़ान भरने के लिए डिजाइन की गई है, लेकिन वो हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल की तरह तेज नहीं होती, फिर भी दुश्मन को चौंका देती है और अपने दुश्मनों को कुछ भी सोचने और समझने का बहुत ही कम समय देती है। इन सभी चुनौतियों के बावजूद किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल के सफल उपयोग का मतलब है कि रूस इसे इस्तेमाल करने वाला पहला देश बन गया है। हालांकि यह सवाल बना हुआ है कि इतने महंगे हथियार का उपयोग क्यों, जबकि एक नॉर्मल बैलिस्टिक मिसाइल बिना किसी जोखिम के साथ वही काम आसानी से कर सकती है। चलिए जानते हैं किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में। 480 किलोग्राम के परमाणु या पेलोड को ले जाने के दौरान किंजल की रफ्तार 1500 से 2000 किलोमीटर बताई गई है। एक रिपोर्ट के अनुसार किंजल की लंबाई 8 मीटर और लॉन्च वजन लगभग 4300 किलोग्राम होता है। लॉन्च के बाद किंजल की रफ्तार मैक 4 यानी कि 4900 किलोमीटर प्रति घंटे तक तेज हो जाती है और इसे मैक 10 यानी 12350 किलोमीटर प्रति घंटे की गति तक पहुँचाया जा सकता है। ध्यान देने योग्य है कि किंजल को हाइपरसोनिक मिसाइल को रूस कुछ ज्यादा ही अलग बता रहा है, क्योंकि लगभग सभी बैलिस्टिक मिसाइल हाइपरसोनिक गति तक पहुंचती हैं, यानी मैक 5 से ऊपर। लेकिन आपको बता दें कि कुछ ऐसी ही मिलती-जुलती मिसाइल भारत के पास भी है, जिसे brahmos के नाम से जाना जाता है। brahmos सेकंड जिरकॉन से काफी मिलता-जुलता है। एक पंख वाले जहाज जैसा दिखने वाला जिरकोन एक युद्ध नीति हथियार है, जिसे रूसी नौसैनिक युद्धपोतों और पनडुब्बियों के द्वारा किसी भी जंग के मैदान में आसानी से ले जाया जा सकता है। साथ ही इसे युद्धपोत और पनडुब्बियों से लॉन्च भी किया जा सकता है। इस मिसाइल की मैक्सिमम लिमिट 1000 किलोमीटर है, जिसकी स्पीड लगभग 7 मैक है और ये मैक 8 तक जा सकती है। इसे सिरकॉन के रूप में भी जाना जाता है और russia में इसे थ्री एम ट्वेंटी टू के रूप में जाना जाता है। जानकारी के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि इसने टेस्टिंग में मैक 8 की गति हासिल की है, इसीलिए जिरकॉन मिसाइल दुनिया में सबसे तेज है, जिसकी वजह से इसको मार गिराना बहुत ही मुश्किल है। मिसाइल का एक इम्पॉर्टेंट फीचर इसका प्लाज्मा क्लाउड है। अपनी उड़ान के दौरान मिसाइल पूरी तरह से एक प्लाज्मा क्लाउड से ढकी होती है और कोई भी रडार इस रेडियो फ्रिक्वेंसी को पकड़ नहीं पाता है और फिर मिसाइल अपने टारगेट को मार गिराती है। brahmos भी सुपरसोनिक है, जो ध्वनि की गति से 3 गुना अधिक गति से उड़ान भरता है, लेकिन brahmos सेकंड जिरकॉन की तरह लगभग 2 गुना तेज होगा, मैक 6 से अधिक गति से उड़ान भरेगा। हालांकि 6000 किलोमीटर की रफ्तार होने की उम्मीद है। brahmos सेकंड 1000 किलोमीटर तक की सीमा और मैक 8 की गति विकसित कर सकता है, ऐसा कहा जाता है। हालांकि इसकी टेस्टिंग 2020 में होनी थी, लेकिन कुछ चीजों में देरी की वजह से इसकी टेस्टिंग नहीं हुई और ये माना जाता है कि 2025 तक भारत इसको बना लेगा। brahmos सीरीज को brahmos एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड द्वारा विकसित किया जा रहा है, जो भारत के डीआरडीओ और russia के एनपीओ माशिनोस्ट्रोएनिया एनपीओएम के साथ मिलकर बनाया जा रहा है और जिरकोन को भी एनपीओ ने ही डिजाइन किया था।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें WeJan को।